हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है इस सीरीज में जिसमें हम Indian classical dance forms cover कर रहे हैं। लास्ट के कुछ सेशंस में हमने साउथ इंडिया से जुड़े हुए चार क्लासिकल डांस फॉर्म्स के बारे में डिस्कशन किया, जिसमें हमने मोहिनी आट्टम, कथकली, कुचिपुड़ी, भरतनाट्यम पर चर्चा की। आज के सेशन में हम बढ़ेंगे नॉर्थ और वो भी नॉर्थ ईस्ट की तरफ, और हम बात करेंगे सत्रिया क्लासिकल डांस फॉर्म के बारे में जो असम स्टेट से है। देखते हैं कि इस डांस को कौन से दूसरे फोक डांस फॉर्म्स या म्यूजिक ने प्रभावित किया और कैसे ये डांस डेवलप हुआ सत्राज में, यानी कि असम के मठों में। थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन सेंचुरी ये एक ऐसा पीरियड है जब भारत के अलग-अलग हिस्सों में आपको भक्ति मूवमेंट का प्रभाव देखने को मिलेगा। कितने ही ऐसे संत थे जो इस भक्ति के आइडिया को पॉपुलराइज कर रहे थे। वो कह रहे थे कि गॉड की वर्शिप करने का तो तरीका कोई भी हो सकता है, चाहे डांस के जरिए, चाहे म्यूजिक के जरिए, चाहे भजन कीर्तन करके। तो आपको कितने ही डांस फॉर्म्स म्यूजिक की फील्ड में मध्यकालीन भारत में डेवलपमेंट देखने को मिलेगी। ऐसा ही कुछ नॉर्थ इंडिया में, नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन में भी देखा गया, यानी असम वाले हिस्से में। वहां पर आपको लॉर्ड विष्णु के भक्त वैष्णव संत शंकर देव देखने को मिलेंगे, जिन्होंने लॉर्ड विष्णु की भक्ति करने के लिए एक डांस फॉर्म को इंट्रोड्यूस किया, वो भी असम के मठों में। उन मठों को, उन मोनेस्ट्रीज को सत्रास कहते थे। ये डांस फॉर्म क्योंकि सत्रास में डेवलप हो रहा है, इसी वजह से ये सत्रिया कहलाया। इस डांस फॉर्म के शुरुआत की अगर बात करें तो ये बिल्कुल जीरो से स्टार्ट नहीं हो रहा। असम में पहले से ही बहुत से डांस ड्रामा और फोक डांस फॉर्म्स प्रचलित थे। कहीं ना कहीं सत्रिया क्लासिकल डांस फॉर्म्स के बहुत सारे बेसिक फुटस्टेप्स, पोस्चर्स, मुद्राएं जो थी वो इसी तरह के फोक डांस में से डेराइव की गई, जैसे कि ओजपाली और देवदासी नृत्य। जैसा कि मैंने आपको बताया कि असम में पहले से ही बहुत से अलग-अलग प्रकार के डांस फॉर्म्स मौजूद थे, प्रेवलेंट थे। उनमें से दो आपको सुनने में आएंगे जो वैष्णव मूवमेंट से भी जुड़े हुए थे, एक ओजपाली और दूसरा देवदासी नृत्य। इन दोनों में से ओजपाली जो है वो सबसे ज्यादा प्रेवलेंट उस समय भी था और आज भी है। ओजपाली नृत्य के दो प्रकार हैं, सुखनन्नी या फिर मारोई गोवा ओजपाली और दूसरा व्याह गोवा ओजपाली। अगर सुखनन्नी गोवा ओजपाली की बात की जाए तो ये पर्टिकुलर डांस शक्ति कल्ट से जुड़ा हुआ है, यानी इसमें गॉडेस दुर्गा और दूसरी यहाँ पर फेमिनाइन जितनी भी गॉडेस हैं उन सभी की भक्ति को किया जाता है नृत्य के रूप में। दूसरा व्याह गोवा ओजपाली वैष्णव कल्ट से जुड़ा हुआ है, जिसमें अलग-अलग कहानियों को नरेट किया जाता है जो लॉर्ड विष्णु से जुड़ी हुई हैं।
यही व्याय गोह ओजपाली जो असम में पहले से ही प्रचलित था, उसे शंकर देव ने सत्राज यानी कि असम में मठों में इंट्रोड्यूस किया रिचुअल्स के रूप में। हर रोज व्याह गोह ओजपाली मठों में परफॉर्म किया जाता था और यहीं से धीरे धीरे करके ये और रिफाइन हुआ और sattriya dance form में तब्दील हुआ। वहीं जब हम देवदासी नृत्य की बात करते हैं तो ये मंदिरों में हमेशा से ही परफॉर्म होता था। देवदासी नृत्य के भी बहुत से फुटवर्क और एक्सप्रेशंस को Sattriya क्लासिकल डांस फॉर्म में इंक्लूड किया गया है। यही नहीं बल्कि sattriya dance में तो कितने ही असमी फोक डांस का प्रभाव भी देखने को मिलता है, जैसे कि बिहू और Bodo dance. Sattriya classical dance form पहले सिर्फ मठों में रहने वाले मॉन्क्स के द्वारा परफॉर्म किया जाता था और इन मॉन्क्स को भकोट कहते थे। ये भकोट अलग-अलग प्रकार के इंस्ट्रूमेंट्स के साथ इस डांस को परफॉर्म किया करते थे। इसमें डांस ही नहीं बल्कि जो डांसर्स होते हैं वही गायन का काम भी करते हैं, गाने का काम भी करते हैं और इंस्ट्रूमेंट्स भी आपको बजाते हुए नजर आएंगे। ये सत्रिया का ट्रेडिशनल फॉर्म है जिसमें सिर्फ भोकोट्स नजर आते हैं, लेकिन समय के साथ इस sattriya dance form को महिलाओं को भी सिखाया जाने लगा। Hand gestures, body movement, facial expressions के अलावा इस क्लासिकल डांस फॉर्म में और भी ज्यादा चार चांद लगाती है इसकी कॉस्ट्यूम, जो कि प्रॉपर सिल्क की बनी हुई साड़ियां होती हैं जो महिलाओं के द्वारा धारण की जाती हैं। ये एक प्रकार का अलग सिल्क है जिसको पाट सिल्क कहते हैं। ये मलबरी लीव्स को खाने वाले कैटरपिलर्स की मदद से तैयार किया जाता है। आपने वो प्रोसेस तो सुनी होगी कि कैसे ककून्स यहाँ पर कैटरपिलर्स के थ्रू बनते हैं और उसके बाद उन्हीं ककून्स को बॉईल करके उसमें से सिल्क निकाला जाता है। पाट सिल्क इसी प्रकार से यहाँ निकाला जाता है और उसी की मदद से ये साड़ियां बनाई जाती हैं। इस पर्टिकुलर डांस फॉर्म में भोकोट्स और खुद शंकर देव के द्वारा रचित कंपोस्ट किए गए सॉन्ग्स पर ही डांस परफॉर्म किया जाता है, जिन्हें बोर गीत कहते हैं। Sattriya क्लासिकल डांस फॉर्म्स में हस्त मुद्राओं का सबसे अहम रोल होता है। इसके साथ साथ फुटवर्क, म्यूजिक और अलग-अलग प्रकार के इंस्ट्रूमेंट्स भी। इस डांस फॉर्म में लास्य और तांडव दोनों ही प्रकार के एस्पेक्ट्स आपको नजर आते हैं, जो कि महिला और पुरुष डांसर के द्वारा परफॉर्म किए जाते हैं। शंकर देव के द्वारा शुरू किया गया ये क्लासिकल डांस फॉर्म जो सत्राज में परफॉर्म किया जाता था, इसी का इस्तेमाल असम के एक थिएटर भावना या अंकिया नाट में भी किया जाने लगा। यानी ये जो नृत्य था इसका इस्तेमाल इन डांस ड्रामाज में भी किया जाने लगा।
आज भी sattriya dance को अंकिया नाट और भवना में परफॉर्म किया जाता है। अंकिया नाट मतलब एक अंक का नाट यानी कि नाटक, यानी वन एक्ट प्ले। इसको भवना के नाम से भी जाना जाता है। वहीं sattriya क्लासिकल डांस फॉर्म के प्योर रूप को जब हम देखते हैं, जिसमें सिर्फ डांस परफॉर्म किया जाता है और इसमें थिएटर वाला एलिमेंट गायब होता है, तो सत्रिया के दूसरे अनेकों टाइप यहाँ पर निकल कर आते हैं, जैसे कि छाली, राजघरिय छाली, झुमुरा नृत्य और नाडू भंगी। अगर यहाँ हम छाली की बात करें तो ये एक बहुत ही ग्रेसफुल टाइप का डांस है। वहीं झुमुरा नृत्य जो सत्रिया का ही एक रूप है, इसमें बहुत ही ज्यादा स्विफ्ट और बहुत ही फास्ट स्टेप्स आपको देखने को मिलेंगे with some acrobats. Sattriya classical dance form को वर्ल्ड वाइड लेवल पर पॉपुलराइज कराने वाले कुछ फेमस प्रोपोनेंट्स में कृष्णाक्षी कश्यप और गुरु जतिन गोस्वामी का नाम शामिल है। और इसी के साथ हमारे इस सेशन का अंत होता है। अगले सेशन में हम नॉर्थ इंडिया से जुड़े हुए कुछ और क्लासिकल डांस फॉर्म्स के बारे में डिस्कशन करेंगे। अगर आपको ये सेशन पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट सेक्शन में अपने विचार भी व्यक्त करें। Thank you so much. Stay tuned.